तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसे वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जिसमें आपको वीडियो एडिटिंग के बेसिक टूल्स के साथ साथ काफ़ी सारे एडवांस ए आई टूल्स भी मिल जाएंगे। तो मैं बात कर रहा हूं hitpaw edimakor सॉफ्टवेयर के बारे में। इस सॉफ्टवेयर के हेल्प से आज मैं आपको एक हॉरर स्टोरी क्रिएट करके दिखाऊंगा और ना तो सिर्फ वीडियो एडिटिंग, किसी भी स्टोरी का scripting, voice over, background music या फिर साउंड इफेक्ट, ये सभी हम इसी सॉफ्टवेयर के हेल्प से क्रिएट करेंगे। सो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो में एंड तक बने रहना और एक लाइक जरूर से कर देना। और इस सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पे डायरेक्टली क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर पे विजिट कर सकते हो। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप नीचे स्क्रॉल करके इस सॉफ्टवेयर के एक ओवरव्यू ले सकते हो। तो सबसे पहले हमें इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है। इसके लिए हम डाउनलोड पे क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करके इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इससे पहले कि हम सभी टूल्स को एक्सप्लोर करें, हमें इधर ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से साइन इन कर लेना है। तो मेरा ऑलरेडी अकाउंट बना हुआ है, तो मैं इसे यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ से इसके टूल बॉक्स में जाऊँगा और इसके कुछ टूल्स को आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। जैसे कि अगर मैं वीडियोस में क्लिक करूँ तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे टूल्स वगैरह वीडियो से रिलेटेड दिख रहे होंगे, जैसे कि screen recorder, video downloader, A I video generator, stabilization, remove background and blur background. Same इसी तरह से अगर हम ऑडियो पे क्लिक करें तो ऑडियो से रिलेटेड भी हमें काफ़ी सारे टूल्स यहाँ देखने को मिलते हैं। इन टूल्स का यूज़ करके आप वोकल रिमूव कर सकते हो, ऑडियो को डाउनलोड कर सकते हो, किसी भी वीडियो से ऑडियो को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, वॉइस चेंज कर सकते हो, नॉइस रिड्यूस कर सकते हो। इसके बाद आपको इमेज से रिलेटेड भी दो टूल्स मिल जाएंगे जिससे आप किसी भी इमेज को एनहेंस कर सकते हो। Then यहाँ से टेक्स्ट के टूल में जाएंगे तो यहाँ पे हमें ए आई कॉपीराइटिंग मिलेगा, टेक्स्ट टू स्पीच मिल जाएगा, speech to text, translate subtitle, इस तरीके से काफ़ी सारे टूल्स देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगर हम ए आई टूल्स पे क्लिक करें तो ये जितने भी टूल्स है ये ए आई पावर्ड है, ठीक है। अब हम क्रिएट वीडियो पे क्लिक करेंगे और वीडियो के स्क्रिप्ट को जनरेट करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे ए आई वीडियो जनरेटर पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे और एक ऑप्शन है जो कि है ए आई कॉपीराइटिंग। तो इसमें क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे नीचे आपको सिलेक्ट करना होता है लैंग्वेज, जिस लैंग्वेज में आप स्क्रिप्ट को जनरेट करोगे। तो मैं यहाँ से हिंदी सिलेक्ट कर लेता हूँ। Then यहाँ पे वर्ड लिमिट आप सिलेक्ट कर सकते हो, मैं लेस देन टू हंड्रेड रखता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करोगे और जैसा आपको स्क्रिप्ट चाहिए उस हिसाब से आप यहाँ पे लिखोगे। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ राइट ए हॉरर स्टोरी।
आप अपने हिसाब से जिस तरीके का कमांड दोगे उसी तरीके का ये स्क्रिप्ट जनरेट करके दे देगा। इसके बाद हमें जनरेट स्क्रिप्ट पे क्लिक करना है तो ये ए आई टूल हमें कुछ ही देर में स्क्रिप्ट लिख के दे देगा। अगर आपको ये स्क्रिप्ट पसंद नहीं आता है तो आप इस स्क्रिप्ट को रीजनरेट कर सकते हो। इसके लिए हमें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है तो ये ए आई टूल हमें स्क्रिप्ट को रीजनरेट करके दे देगा, या फिर आप चाहो तो अपने हिसाब से एक्स्ट्रा कमांड भी दे सकते हो। बस आपको स्क्रिप्ट में जो भी ऐड ऑन करना है उसे यहाँ पे नीचे लिख देना है, तो ये ए आई टूल हमें उसी हिसाब से स्क्रिप्ट रीजनरेट करके दे देगा। तो मैं एक बार इसे रीजनरेट कर लेता हूँ, then आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। रीजनरेट होने के बाद हमें इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके स्क्रिप्ट को कॉपी कर लेना है और यहाँ से बैक आ जाना है। अब हमें स्क्रिप्ट का वॉइस ओवर करवाना है। इसके लिए हम टेक्स्ट टू स्पीच पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। हम अपने स्क्रिप्ट को यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। Then यहाँ पे मल्टीपल वॉइस आपको मिल जाएंगे। यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, जिस भी लैंग्वेज में आपको वॉइस चाहिए। मैंने हिंदी सेलेक्ट किया हुआ है। तो यहाँ से कुछ वॉइसेस को चेक करते हैं।
hitpaw edimakor एक प्रसिद्ध वीडियो संपादन सॉफ्टवेयर है
hitpaw edimakor एक प्रसिद्ध वीडियो संपादन सॉफ्टवेयर है।
hitpaw edimakor एक प्रसिद्ध वीडियो संपादन।
तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे काफ़ी सारे वॉइस वगैरह आपको मिल जाते हैं, मेल एंड फीमेल्स दोनों ही तरह के वॉइस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आपको यहाँ से किसी भी एक वॉइस को सिलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ से नीचे जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको वॉइस जनरेट कर लेना है। वॉइस जनरेट होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आपको ऐड टू टाइमलाइन का जो ऑप्शन दिख रहा है उधर पे क्लिक करके डायरेक्टली इस वॉइस को सॉफ्टवेयर में ऐड कर लेना है। तो हमारे स्क्रिप्ट का ऑडियो यहाँ पे आ चुका है, एक बार सुन लेते हैं।
एक भूतिया पुराना सिनेमा हॉल जो दिन भर सूना रहता था, रात को एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देने लगी। वहां कर्मचारी बताते थे कि उस सिनेमा हॉल के अंदर किसी भूत का साया बसा है।
तो दोस्तों जैसा कि आपने सुना, वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और ये स्क्रिप्ट मैं बस एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखा रहा हूँ। आप इससे भी बेटर स्क्रिप्ट जनरेट करके वॉइस ओवर करवा सकते हो। इसके बाद आपके पास अगर कोई वीडियो क्लिप है उसे आप इंपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ पे ऐड ऑन कर सकते हो। बट मेरे पास कोई भी वीडियो क्लिप अभी फ़िलहाल है नहीं, इसके लिए मैं पिक्साबे में क्लिक करूँगा और यहाँ से नॉर्मली मैं सर्च करूँगा हॉरर वीडियोस। मतलब कि आपको जिस भी तरीके का वीडियो क्लिप चाहिए वो आप यहाँ पे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूँ, ये सारे के सारे वीडियो क्लिप जो है कॉपीराइट फ्री है, आप इन्हें यूज़ कर सकते हो।
देखो, अगर आप एनिमेशन बनाते हो तो आपके पास खुद का वीडियो क्लिप होगा। ये ऐप एडिटिंग के लिए है, तो आप अगर खुद के वीडियो क्लिप को यहाँ पे ऐड करना चाहते हो तो टाइमलाइन के अकॉर्डिंग, वॉइस ओवर के टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ऐड करके उसमें एडिटिंग वगैरह कर सकते हो। बट मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल के तौर पे समझाना चाहता हूँ, इसीलिए मैं यहाँ से वीडियो क्लिप ऐड करके आपको एक छोटा सा हॉरर स्टोरी बना के दिखा रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर आप हॉरर स्टोरी वगैरह बनाते हो तो आपको काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो क्लिप या फिर फुटेज वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने स्टोरी में यूज़ कर सकते हो, जस्ट लाइक Khooni Monday. क्योंकि आपने देखा होगा Khooni Monday के वीडियो में भी रियल इवेंट के काफ़ी सारे क्लिप्स वगैरह होते हैं। वो छोटे छोटे क्लिप्स वगैरह को अपने एनिमेशन के साथ ऐड करके एक बेहतर वीडियो बनाता है। तो मैं वॉइस ओवर के अकॉर्डिंग यहाँ पे जल्दी से कुछ क्लिप्स को ऐड करके एक छोटा सा वीडियो क्लिप आपके लिए बना देता हूँ। Then उसके बाद आगे के फंक्शंस मैं आपको समझाऊंगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स को ऐड करके एक छोटा सा वीडियो बनाया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अगर आप टेक्स्ट पे क्लिक करोगे, आप अपने अकॉर्डिंग टेक्स्ट वगैरह इस वीडियो में ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको फ्री में काफ़ी सारे टेक्स्ट वगैरह मिल जाते हैं। इसके बाद आप एलिमेंट्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे स्टिकर वगैरह मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, अगर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करना है तो ऑडियो पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाओगे, यहाँ पे कैटेगरी वाइज बैकग्राउंड म्यूजिक दिया हुआ है। जैसे कि डार्क एंड सस्पेंस में अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पे आपको हॉरर बैकग्राउंड म्यूजिक भी बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। तो एक दो म्यूजिक को प्ले करके देखते हैं। तो ये वाला म्यूज़िक मेरे को ठीक लग रहा है, तो मैं प्लस पे क्लिक करके इस म्यूज़िक को इस वीडियो क्लिप के साथ ऐड कर लूँगा। आप यहाँ पे क्लिक करके इसके वॉल्यूम को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हो। अब थोड़ा सा प्ले करके देखते हैं।
एक भूतिया पुराना सिनेमा हॉल जो दिन भर सूना रहता था, रात को एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देने लगी। वहां कर्मचारी बताते थे कि उस सिनेमा हॉल के अंदर किसी भूत का।
जैसा कि दोस्तों ये वीडियो क्लिप छोटा सा है और म्यूज़िक काफ़ी लंबा हो गया है, तो हम स्प्लिट पे क्लिक करके इस म्यूज़िक को यहाँ से कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा पार्ट्स को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आपको अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग साउंड इफेक्ट वगैरह ऐड करना है तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे अच्छे अच्छे साउंड इफेक्ट कैटेगरी वाइज भी मिल जाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग अगर यहाँ पे देखो तो यहाँ पे हॉरर नाम से भी एक कैटेगरी है, इसमें क्लिक करके आप देख सकते हो काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे जो कि बिल्कुल फ्री है। आप बिल्कुल फ्री में इसे अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। जिसको थोड़ा बहुत भी एडिटिंग आता है तो आपको इन टूल्स के बारे में पहले से पता होगा। जैसे कि यहाँ पे है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन टूल से हम एक क्लिप से दूसरे क्लिप के बीच का जो ट्रांजिशन है उसे सेट करते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ट्रांजिशन इफेक्ट भी देखने को मिलेंगे जिन्हें आप एडिटिंग के दौरान अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है फिल्टर। फिल्टर पे क्लिक करने पे आपके सामने काफ़ी सारे फिल्टर वगैरह आ जाएंगे।
आप अपने वीडियो के थीम के अकॉर्डिंग यहाँ से कलर फिल्टर वगैरह सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि सारे के सारे जो इफेक्ट वगैरह है ना काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों, इसीलिए मैं एक एक करके आपको सभी को यूज़ करके नहीं दिखा सकता, काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। इससे बेटर है कि आप लोग खुद से एक बार एक्सप्लोर कर लेना। इसके बाद नेक्स्ट है इफेक्ट। इफेक्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने काफ़ी सारे इस तरीके से इफेक्ट ओपन होंगे। मैं यहाँ से एक इफेक्ट को अपने वीडियो में ऐड करके देखता हूँ, ठीक है। आप चाहो तो किसी पर्टिकुलर क्लिप में इस इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो या फिर एंटायर वीडियो में भी इस इफेक्ट को यूज़ कर सकते हो। तो मैं इस इफेक्ट को यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके टाइमलाइन पे ऐड कर लूँगा और पूरे के पूरे वीडियो क्लिप में इसे सेट कर दूंगा।
एक भूतिया पुराना सिनेमा हॉल जो दिन भर सूना रहता था, रात को एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देने लगी। वहां कर्मचारी बताते थे कि उस सिनेमा हॉल के अंदर किसी भूत का साया बसा है।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा ये इफेक्ट काफ़ी अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। इसके बाद नेक्स्ट है सबटाइटल। अब जो भी आपके वीडियो का ऑडियो होगा उसके सबटाइटल को आप इस सॉफ्टवेयर के हेल्प से ऑटो जनरेट कर सकते हो। इधर पे क्लिक करके ट्रांसलेटेड लैंग्वेज को आपको एनेबल कर देना है और किस ट्रांसलेटेड लैंग्वेज में आपको सबटाइटल चाहिए उस लैंग्वेज को यहाँ से सिलेक्ट करना है। सबटाइटल के स्टाइल को भी आप यहाँ पे क्लिक करके चेंज कर सकते हो, बट इसके बारे में डिटेल में आगे बात करेंगे, तो मैं इसे यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। बाकी यहाँ पे आपको काफी सारे सबटाइटल के स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब हमें अपने सबटाइटल को किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करवाना है उस लैंग्वेज को हमें यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो मैंने यहाँ से इंग्लिश सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं अपने ऑडियो क्लिप को यहाँ से सिलेक्ट करूंगा और ऑटो सबटाइटलिंग पे क्लिक करूंगा। तो दोस्तों हमारा सबटाइटल यहाँ पे बन के आ चुका है। जो भी वीडियो में ऑडियो था उसका पूरा का पूरा सबटाइटल यहाँ पे बन के आ चुका है। अगर आपको सबटाइटल के स्टाइल को चेंज करना है तो सबटाइटल को यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट करना, then यहाँ पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस है, जैसे कि सबटाइटल का जो लेटर स्टाइल है उसे आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसके बाद अगर आप चाहो तो सबटाइटल के साइज़ को कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हो, उसके कलर वगैरह को आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मोर पे क्लिक करने पे ना आपके सामने काफ़ी सारे स्टाइल वगैरह ऑलरेडी बना हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैंने ब्राउन, ब्लैक एंड वाइट को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद मैं टेक्स्ट पे जाके इसके साइज़ को थोड़ा सा छोटा कर दूंगा क्योंकि ये काफ़ी बड़ा था, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे अदर टूल्स भी हैं जिन्हें आप खुद से एक्सप्लोर कर लेना। इसके बाद आप एनिमेशन पे क्लिक करोगे तो आप सबटाइटल के एनिमेशन भी यहाँ से ऐड कर सकते हो, बट मैं अभी के लिए विदाउट एनिमेशन ही इस सबटाइटल को रहने देता हूँ, ठीक है। सो, दोस्तों एडिटिंग कंप्लीट होने के बाद अगर आपको इस वीडियो को एक्सपोर्ट करना है तो आपको ऊपर एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप वीडियो के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हो, रेजोल्यूशन वगैरह को हाई या फिर कम रख सकते हो।
इसी के साथ एक बहुत ही अच्छा सा यहाँ पे फंक्शन है जो कि है ऑडियो एक्सपोर्ट का या फिर सबटाइटल एक्सपोर्ट का, ठीक है। मान लो आपको वीडियो एक्सपोर्ट नहीं करना है तो आप सिर्फ ऑडियो को भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट वीडियो को सिलेक्ट किया हुआ है, आप एक्सपोर्ट ऑडियो या फिर एक्सपोर्ट सबटाइटल को सिलेक्ट करके एक्सपोर्ट करोगे ना तो सिर्फ ऑडियो एंड सबटाइटल he export होंगे। तो मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करके वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेता हूँ, ठीक है। सो ये रहा फाइनल रिजल्ट।
एक भूतिया पुराना सिनेमा हॉल जो दिन भर सूना रहता था, रात को एक अजीब सी आवाज़ सुनाई देने लगी। वहां कर्मचारी बताते थे कि उस सिनेमा हॉल के अंदर किसी भूत का साया बसा है। कुछ लोगों ने वहां एक अंधेरा पाया, एक रिल्डली झूलने वाली मूर्ति और एक धुआं उठने वाली झलक देखी। फिल्मी कर्मचारी इन सारे घटनाओं पर भरोसा नहीं करते थे, लेकिन एक रात जब एक सन्यासी चालीस दिनों से गायब हुआ तो सबकी परेशानी बढ़ गई।
तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। इस सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां पे क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। बाकी दोस्तों ये hitpaw edimakor का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, इस चैनल पे आपको काफी सारे एक्स्ट्रा ट्यूटोरियल्स वगैरह भी मिल जाएंगे। तो अगर आपको एडिटिंग में कोई सा भी इशू हो तो आप लोग इस चैनल को एक बार गो थ्रू कर लेना।